Hey aspirants, welcome back to professional banking. स्वागत है आप सभी का। कैसे हैं आप सभी दोस्तों? जैसा कि आप सभी जानते हो कि इस वीडियो में मैं आपके साथ द हिंदू के कुछ इंपॉर्टेंट dailyvocabs का डिस्कशन करता हूं। तो उसी सिलसिले को हम कंटिन्यू रखते हुए आज डे 103 है जिसमें एंटर कर चुके हैं। तो चलिए देखते हैं वीडियो में क्या है, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर दो, वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। और डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, उसको ज्वाइन कर लो, क्योंकि जितनी भी पीडीएफ होती है मंथली, वीकली, डेली, जो भी वीडियो के लिंक होते हैं सारे मैं वहीं पर शेयर करता हूँ। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को और देखते हैं वीडियो में क्या है। तो आज हम बात करें, हमारे पास जो पहला वर्ड होने वाला है वो है प्रीडिकामेंट। प्रीडिकामेंट एक नाउन होता है, ठीक है। इसका जिस भी वर्ड में एम ई एन टी लग जाए वो नाउन कहलाएगा, ठीक है। लास्ट में तो नाउन होता है, इसका मतलब होता है an unpleasant and difficult situation that is hard to get out of. मतलब एक ऐसी सिचुएशन जो काफ़ी प्रॉब्लमेटिक है, काफ़ी डिफिकल्ट है, जिससे बाहर निकलना काफ़ी डिफिकल्ट है, आसान नहीं है, ठीक है। तो वो प्रीडिकामेंट कहलाएगी, ठीक है। तो आप एक शब्द में से दुर्दशा भी कह सकते हैं। Synonym की बात करें इसके तो मेस है, डिफिकल्टी है और ट्रबल है। एंटोनिम की बात करें तो ईज है, पीस है और प्लेजर है। सेंटेंस में अगर यूज देखें हम इसका तो I was in a awkward predicament miles from home and penniless. मतलब मैं एक बहुत ही प्रॉब्लम में फंस गया और अपने घर से बहुत ज़्यादा दूर और मेरे पास कोई था भी नहीं कि मैं किसी की हेल्प ले सकूँ, ठीक है। एकदम निहत्था टाइप कह सकते हो आप इसे। चलो नेक्स्ट बात करें, अगला है एक्सीजेंसी। एक्सीजेंसी एक नाउन होता है, इसका मतलब होता है एन अर्जेंट नीड और demand for something that must be dealt with without delay. मतलब एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, मतलब तो मतलब कि अर्जेंटली चीज़ें, कोई चीज़, किसी चीज़ की बहुत ज़्यादा अर्जेंट डिमांड होती है वो एक्सीजेंसी कहलाती होती है, ठीक है। तो एक शब्द में अगर इसे कहें तो अत्यावश्यक, आप इसे अत्यावश्यकता या अत्यावश्यक आप इसे कह सकते हो। Synonym की बात करो तो नीड, डिमांड और रिक्वायरमेंट हो जाएगा। एंटोनिम की बात करो तो इनडिफरेंस, अनइम्पॉर्टेंट और, और अनक्रिटिकल हो जाएगा। सेंटेंस में इसका यूज देखें तो court have identified two exigencies that justify warrantless search of suspect in incident to arrest. मतलब कोर्ट जो है उसने दो एक्सीजेंसीज को आइडेंटिफाई किया जो अत्यावश्यक बहुत ज़्यादा अर्जेंट पे थे, जिनकी डिमांड बहुत ज़्यादा थी, मतलब अर्जेंटली उन्होंने उनको आइडेंटिफाई किया, जिन्होंने जो वारंटलेस सर्च है, जो ऐसा समझ लो कि जो सर्च की जाती है जब किसी का सर्च होता है तो वारंट निकाला जाता है ना, तो वो दो, दो लोग को आइडेंटिफाई किया था उन्होंने, डायरेक्ट मतलब वारंट की जरूरत ही नहीं पड़ी, उन्होंने सीधे बता दिया भाई ये लोग हैं, इन इन्होंने ही ये जो प्रॉब्लम है, जो कांड है, इन्होंने किया है, सीधे उन्होंने बता दिया, ठीक है। तो कोर्ट ने ऐसे लोग, दो लोग को आइडेंटिफाई किया जिन्होंने वो बताया और डायरेक्ट वारंटलेस, वारंटलेस सर्च हुआ और उन्हें पकड़ा गया, ठीक है, उन सस्पेक्ट्स को। चलिए नेक्स्ट बात करें, अगला है इन इन स्नेयर, इसका भी मैं प्रोनाउंसिएशन में दिखाऊंगा आपको कि ये कैसे बोला जाता है इसे, वर्ब होती है ये। इसका जो प्रोनाउंसिएशन होता है कि इसको ऐसे बोलते हैं अनस्नेयर, ठीक है, इनस्नेयर कहते हैं इसको। मीनिंग इसकी होती है टू कैच और ट्रैप इन अ स्नेयर, मतलब फंदे में फंसाना कह सकते हो आप ठीक। स्नेयर मतलब होता है फंदा, ठीक है, उसमें फंसाना किसी चीज़ को, तो वो कहलाता है इन स्नेयर, ठीक। एक शब्द में कहें तो फंसना आप इसे कह सकते हो, ठीक है। और सिनोनिम की बात करें तो कैप्चर होना, कैच होना और सीज होना हो जाएगा। एंटोनिम की बात करें तो रिलीज, फ्री और लिबरेट हो जाएगा। सेंटेंस में इसका यूज देखें तो the police successfully ensnared the burglar. Burglar का मतलब होता है जो चोर होते हैं, ठीक है, उन्हें कहते हैं, ठीक है। तो पुलिस ने बहुत ही आसानी से, बहुत ही अच्छे तरीके से सक्सेसफुली बर्गलर हमने पकड़ लिया, ठीक है। नेक्स्ट बात करें, अगला है एम्लियोरेट। एम्लियोरेट एक वर्ब होती है, इसका मतलब होता है टू मेक समथिंग बेटर, किसी चीज़ को बहुत ही अच्छा बनाना या बनाने की कोशिश करना, बेहतर बनाने की कोशिश करना, ठीक है, वो एम्लियोरेट कहलाता है, ठीक है। बेहतर करना आप एक शब्द में कह सकते हो। सिनोनिम की बात करें इसको तो इम्प्रूव करना, बेटर करना और इन्हेंस करना हो जाएगा। एंटोनिम की बात करें तो वर्सन, एग्रावेट और एग्जर्बेट करना हो जाएगा, ठीक है। सेंटेंस में इसका यूज देखें तो a centralised policy would compound not ameliorate the problem. Compound मतलब दुगना करना, ठीक है, मतलब into two into three into four ऐसा बोल सकते हो आप। तो जो सेंट्रलाइज्ड पॉलिसी है वो कंपाउंड करती है किस चीज़ को, प्रॉब्लम को, ना कि एम्लियोरेट, ना एम्लियोरेट आसान नहीं करती, बेहतर नहीं करती और ज़्यादा बढ़ाती है, ठीक है। चलिए, ऐसा इस सेंटेंस में कहा गया है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, अगला है हमारे पास डेलिनिएट। डेलिनिएट मतलब होता, पहले तो एक वर्ब होती है, इसका मतलब होता है टू डिस्क्राइब और draw something in a great detail, मतलब किसी चीज़ की बहुत ही ज़्यादा व्याख्या सहित उसका डिटेलिंग करना, ठीक है, वो कहलाता है डेलिनिएट, ठीक है। किसी वस्तु या वस्तु का विस्तार से वर्णन करना या चित्र बनाना, वो कहलाता है डेलिनिएट, ठीक है। एक शब्द में कहें तो उल्लेखित करना आप इसे कह सकते हो। सिनोनिम की बात करें तो डिस्क्राइब करना, कैरेक्टराइज करना, रिप्रेजेंट करना हो जाएगा। एंटोनिम की बात करें तो कंफ्यूज, डिस्टॉर्ट और कंसील हो जाएगा। सेंटेंस में इसका यूज देखें तो the lines that delineate the parking space have faded. तो जो लाइन थी जो डिस्क्राइब करती थी पार्किंग स्पेस को, वो फेड हो गई है, वो धुंधली हो गई है, वो दिख नहीं रही है, ठीक है, ऐसा इस सेंटेंस में कहा गया है। चलिए नेक्स्ट बात करें, अगला है हमारे पास एग्रीगियस। एग्रीगियस एडजेक्टिव होता है, इसका मतलब होता है extremely bad in a way that is very noticeable. कोई चीज़ बहुत ही बेहद भद्दी है, बुरी है, जो ईजिली दिख रही है, ठीक है, वो कहलाती है एग्रीगस। जैसे एग्जाम्पल के थ्रू हम बात करें तो आपका अगर आपका रूम होगा प्रॉपर, तो आपका रूम मम्मी को हमेशा गंदा दिखेगा, तो एग्रीगस दिखेगा ना, तो आप ऐसे कह सकते हो। चलो एक शब्द में कहें तो बेहद बुरा, ठीक।
Synonym की बात करें तो शॉकिंग, अपीलिंग और हॉरिफाइक, हॉरिफिक हो जाएगा। एंटोनिम की बात करें तो मार्वलस, फैंटास्टिक और स्पेक्टेकुलर हो जाएगा। सेंटेंस में यूज देखें इसका तो this was an egregious breach of data and ethics. तो यह एक बहुत ही बुरा ब्रीच है, उल्लंघन है किस चीज़ का, डेटा और नैतिकता का, ठीक है, जो डेटा है उसका और जो एथिक्स है उसका, ठीक। चलिए नेक्स्ट बात करें, अगला है हमारे पास एंथ्रोपोगेनिक। एंथ्रोपोगेनिक क्या होता है, एडजेक्टिव होता है। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है इन्वायरमेंटल चेंज कॉज्ड और influenced by people either directly और इनडायरेक्टली। मतलब हम लोग जो इन्वायरमेंट में चेंजेस ला रहे हैं, फॉर एग्जांपल कार्स यूज़ करते हैं, प्लास्टिक यूज़ करते हैं, जो वे हमारा जो वेस्ट मटेरियल होता है वो इन्वायरमेंट को बहुत हार्म कर रहा होता है, तो उस पर्टिकुलर टर्म को हम एंथ्रोपोगेनिक कहते हैं, ठीक है। चलो, मानव जन, जनित कह सकते हो आप इसे, मानव जनित, ह्यूमन के थ्रू जो डेवलप होता है, जो इंक्री वो बनाया जाता है, ठीक है। जैसे कार हम लोग यूज़ करते हैं तो उसमें पोल्यूशन होता है ना उससे, तो वही सारी चीज़ें यहाँ पे कही जा रही हैं, ठीक है। Synonym की बात करें तो ह्यूमन मेड, मैन मेड और आर्टिफिशियल हो जाएगा। एंटोनिम की बात करें तो नेचुरल और नॉन एंथ्रोपोजिक, एंथ्रोपोगेनिक हो जाएगा, ठीक है। सेंटेंस में यूज देखें तो ocean temperature show warming signature that are inexplicable without anthropogenic greenhouse forcing. मतलब जो ओशन टेम्परेचर है वो दिखा रहा है कि वार्मिंग सिग्नेचर दिखा रहा है, ठीक है, मतलब बहुत गर्म हो रहा है। तो वो क्या है, वो हमारे मानव जन, जनित ना हम लोग जो कर रहे हैं, जो ग्रीन हाउस इफेक्ट जो कर रहे हैं, जो, जो मतलब जैसे जो धुएं निकलते हैं, जो हम लोग पॉल्यूशन करते हैं, उस वजह से ये हो रहा है कि इन्वायरमेंट गर्म हो रहा है, ठीक है। तो ओशन टेम्परेचर भी बढ़ता जा रहा है, ठीक है, धीरे धीरे, तो ऐसा बोला है सेंटेंस में, ठीक। चलिए नेक्स्ट बात करें, अगला है हमारे पास कॉर्नर स्टोन। कॉर्नर स्टोन एक नाउन होता है, इसका मतलब होता है the most important part of something that is rest depend on. मतलब कोई चीज़ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिस पर बाकी की सारी चीज़ें निर्भर हैं। जैसे कह सकते हो नींव, आप इसे कह सकते हो ना, एक शब्द में नींव कह सकते हो, ठीक। तो एक शब्द की बात करें तो महत्वपूर्ण अंश, और जो मैंने नींव बोला वो भी आप कह सकते हो। Synonym की बात करें तो फाउंडेशन, बेसिस और कीस्टोन हो जाएगा। एंटोनिम की बात करें तो ओवर गारमेंट, आर्टिफैक्ट और एक्रोमेटिक हो जाएगा। सेंटेंस में अगर इसका यूज देखें तो the weekly market has become a cornerstone of the community. तो जो एक वीकली मार्केट लगती है तो वो जो है वो कॉर्नर स्टोन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है किस चीज़ के लिए, उस एरिया की कम्युनिटी के लिए, वहाँ के लोगों के लिए, ठीक है, ऐसा बोला है सेंटेंस में, ठीक। चलिए नेक्स्ट बात करें, अगला है हमारे पास ट्रांसेंड। ट्रांसेंड एक वर्ब होता है, इसका मतलब होता है to go further than the usual limit of something. मतलब किसी चीज़ को पार कर जाना, किसी लिमिट को पार कर जाना, तो वो ट्रांसेंड कहलाता है, ठीक है। किसी एक लिमिट को तोड़कर आगे निकल जाना वो ट्रांसेंड कहलाता है, ठीक। तो एक शब्द में कहें तो पार कर जाना आप इसे कह सकते हो। Synonym की बात करें तो ओवरशूट कर जाना भी सेम मतलब होता है, एक्सीड और सरपास करना भी होता है, ठीक है।
और एंटोनिम की बात करें तो कीप डाउन रहना और स्टे इन प्लेस, अपनी जगह पे रहना, ठीक है। सेंटेंस में यूज देखें इसका तो this requires coordinated intergovernmental action because these activities transcend national boundaries. तो यह जो है वो चीज़ क्या चाहती है, वो चाहती है कि कोऑर्डिनेटेड इंटर गवर्नमेंटल एक्शन हो। क्यों हो इंटर गवर्नमेंटल एक्शन, मतलब दो देशों के बीच का एक्शन हो। क्यों हो? क्योंकि ये जो एक्टिविटी हुई है ये दो देशों के बीच की बात है, नेशनल बाउंड्री को क्रॉस कर चुकी है, इस वजह से अब ये कोऑर्डिनेशन चाहिए दो अलग अलग देशों में, ठीक है, ऐसा बोला है इस सेंटेंस में। चलिए नेक्स्ट बात करें, अगला है हमारे पास सैलिएंट। सैलिएंट एक एडजेक्टिव होता है, इसका मतलब होता है मोस्ट इंपॉर्टेंट और नोटिसेबल। कोई चीज़ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और उस पर ध्यान भी जा रहा है, नोटिसेबल है, ध्यान देने योग्य है वो बातें, ठीक है। चलो तो एक शब्द में मुख्य कह सकते हो आप इसे। Synonym की बात करें तो इंपॉर्टेंट है, मेन है और प्रिंसिपल हो जाएगा। एंटोनिम की बात करें तो अनइम्पॉर्टेंट और इनकॉन्स्पिशियस है। सेंटेंस में अगर इसका यूज देखें हम तो she began to summarise the salient features points of the proposal. तो उसने जो है जो प्रपोजल था उसके सैलिएंट फीचर्स और पॉइंट्स बताना शुरू कर दिए, मुख्य पॉइंट जो मुख्य बिंदु होते हैं वो बताना स्टार्ट कर दिए, ठीक है। चलिए तो अभी हमारे वो जो vocabs है वो ओवर हो चुके हैं। अब बात करते हैं ईडियम और फ्रेजेस की। तो पहला है your guess is as good as mine. इसका मतलब क्या होता है, इसका तो पहले हिंदी देखो तो आपका जो गेस है, आपका जो तुक्का वो जैसे मेरा है वैसे आपका है। इसका मतलब होता है आई हैव नो आइडिया, मतलब मेरे पास कोई आइडिया नहीं है इस चीज़ का, ठीक है। इसका सेम मतलब ये होता है। A bird in the hand is worth two in the bush, मतलब एक जो बर्ड है वो हाथ में जो है आपके इस टाइम वो ज़्यादा ज़्यादा अच्छा है जो दो बाद में आने वाले हैं उनसे, ठीक है, ऐसा बोला है। बुश मतलब बाद में आने वाला है आपके पास जो बाद में रखा हुआ है उससे। तो इसका मतलब होता है what you have in is, आपके पास जो है वो वर्थ है, वो काफ़ी है more than what you might have later, आपके पास जो बाद में होगा उससे, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं कुछ फ्रेजल वर्ब्स की। तो कम अक्रॉस का मतलब क्या होता है? कम अक्रॉस का मतलब होता है टू फाइंड बाई चांस, कोई चीज अचानक से मिल जाना, गलती से मिल जाना, वो कहलाती है कम अक्रॉस। पहला इसका मतलब होता है। दूसरा मतलब होता है टू अपीयर, दिखना, सीम, मेक और इंप्रेशन, मतलब कोई इंप्रेशन बनाना, ठीक है, वो भी कम अक्रॉस कहलाता है। तो एग्जाम्पल देखते हैं, I was cleaning up and came across some old photos of you, मतलब मैं आ, कमरा साफ कर रहा था या सफाई कर रहा था, उस समय मैंने कुछ फोटोज आपके देखे, तो जो पुरानी फोटोज आपकी थी उनको मैंने, मुझे मिली वो चीज़ें, मतलब गलती से मिल गई, अचानक से मिल गई, ठीक है। The politician come across as a complete fool during the TV interview. तो जो पॉलिटिशियन था उसकी टीवी इंटरव्यू हो रही थी और वो कंप्लीटली फूल, मतलब वो हो गया कि क्या सवाल पूछ लिया ऐसा टाइप, तो उसका इंप्रेशन जो था ना वो केम अक्रॉस वाला इंप्रेशन था, ठीक है, वहाँ पे वो इंप्रेशन पर्टिकुलर केम अक्रॉस कहलाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कम फॉरवर्ड। कम फॉरवर्ड का मतलब होता है टू प्रेजेंट वनसेल्फ, अपने आप को कहीं पर प्रेजेंट करना, रिप्रेजेंट करना, ठीक है, वहाँ जाना, तो वो कहलाता है कम फॉरवर्ड। तो एग्जाम्पल है इसका, has the owner of the winning lottery ticket come forward. तो जो लॉटरी टिकट जो, जो जीता है, वो जो ओनर है उसका लॉटरी टिकट का, क्या वो आएगा, क्वेश्चन मार्क लगा लास्ट में ना, तो वो पूछा जा रहा है कि क्या वो आएगा, ऐसा पूछा गया, ठीक है। चलिए, तो अभी हमारे फ्रेजल वर्ब, ईडियम फ्रेज और वोकैब ओवर हो चुकी हैं। अब बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में। दो इंपॉर्टेंट आपके लिए लाया हूं मैं क्वेश्चन ऑफ द डे, एक है प्रिकॉशन, एक है मिनेंस। ये आज के नहीं है, ये कल ही के हैं। आपको कोशिश करना है एक सिनोनिम एक एंटोनिम दोनों के बनाइए, और बनाइए क्या, कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, और साथ ही अगर आप कर सकते हो तो सेंटेंस बनाकर फ्रेम करके कमेंट बॉक्स में कमेंट करो, मैं उसका रिप्लाई भी करूंगा, ठीक है। चलिए फिलहाल वीडियो में इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, इसको ज्वाइन कर लो। जितनी भी पीडीएफ होती हैं वीकली, मंथली और भी दूसरी पीडीएफ पजल्स की, तो वो सारी पीडीएफ मैं यहीं डालता हूँ, और साथ ही जितने भी वीडियोज़ मैं डालता हूँ सबकी लिंक भी यहाँ पर मैं डालता हूँ, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and God bless you all.